दोस्तो केटरीना कैफ और विक्की कोसल की जोरी देखने में बहुत ही अच्छी दिखाई दे रही हैं जो 9 दिसंबर को एक दूसरे से साधी करने वाले हैं और इस तरह दोनों इन दिनों अपनी पर्सनल लाइफ के लिए खूब सुर्खिया बटोर रहे हैं जिनकी इस पर्सन देने वाली इस खूबसूरत जूरी की फिल्मों में कितना फर्क है यानि की दौनों ने बॉलिवूड को कितनी कितनी फिल्में दी है और कितना फर्क है इन दौनों की टोटल मूवी में आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको इसी सवाल का जवाब देने वाले हैं अगर आप भी इसी सवाल का जवाब जानना चाहते हैं तो हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक बने रहिए साथ ही अपनी फेवरेट जोरी कैटरीना कैफ और विक्की कोसल के लिए इस वीडियो को लाइक करना ना भूले जैसा कि आप सभी जानते हैं कि बॉलिवुड इंडिस्ट्र में आई अपनी पहली फिल्म बूम देकर अपनी सांदार पफॉर्मेंस से दर्सकों का खूब दिल जीता था और आगे चलकर पार्टनर वेलकम और टाइगर जिंदा हैं जैसी तकरीबन 45 मूविज में अभिने किया जहां उनकी जादतर फिल्में बॉक्स ओफिस पर तहल का मचाती हुई नजर आई है अब बात करते हैं विक्की कोसल की फिल्मों की तो आपको बता दे इन्होंने अपने एक्टिंग करियर की शुरुवात एक्टर के तौर पर नहीं बलकि एसिस्टेंट डाइरेक्टर के तौर पर की थी जी हाँ इन्होंने साल 2012 में आई मूवी गै वसेपूर में एसिस्टेंट डाइरेक्टर के तौर पर काम किया था और इसके बाद इन्हें इसी साल लव सवते चिकन खुराना मूवी में ओम का किरदार निभाने का मौका मिला था जिसको इन्होंने बेहत खुब सूर्ती से परदे पर उतारा था तभी तो इन्हें ग्री इसमें राजी, संजू और भूस जैसी कई फिल्मों के नाम सामिल है तो इस तरह से कैटठीना कैफ और विक्की कोसल की मुवी में 28 फिल्मों का फरक है जी हां plugs कैट Рिनल के फिल्मों में पमें 20 और जिसका फिल्मों money में बाज्यकंने के बाद क्या कहना है आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेट करके जरूर बताए साथ ही बॉलिवूड इंडस्ट्री से जुरी ऐसी ही तमाम खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले